Hello students, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा आज हम करने जा रहे हैं अपनी वर्कशीट नंबर फोर 6th class की बेटा ScienceSubject की है, ठीक है, हिंदी मीडियम में है। ओके, तीस तारीख के, जिसमें हम पढ़ रहे हैं बेटा भोजन के घटक चैप्टर, और उसमें आज हमारा टॉपिक रहेगा प्रोटीन। इससे पहले हमने कार्बोहाइड्रेट के बारे में जाना था सारी इन्फॉर्मेशन। बच्चों पिछले कार्यपत्रक में हमने कार्बोहाइड्रेट और उसके परीक्षण के बारे में पढ़ा, कार्बोहाइड्रेट किससे मिलता है, क्या स्रोत हैं उसके, क्या फ़ायदे हैं हमारे लिए, ठीक है, और कैसे हम पता लगा सकते हैं कि किस फूड आइटम के अंदर ये होता है, तो ये सब जाना था हमने। ओके, अब इस कार्यपत्रक में आप प्रोटीन के बारे में जानोगे। जैसा कि आप पहले ही, पहले से ही जानते हैं, प्रोटीन शरीर की वृद्धि, शरीर की टूट-फूट की मरम्मत के लिए आवश्यक पोषक तत्व है। तो हम पढ़ चुके थे बेटा फर्स्ट वर्कशीट में अपनी इसमें। क्या आपको कुछ खाद्य पदार्थों के नाम याद हैं जिनमें प्रोटीन होता है? तो बेटा हमने कुछ पढ़े थे प्रोटीन्स जिनमें होता है। तो यहाँ पर देखो बेटा किस किस के अंदर होता है। तो आपको यहाँ पर दिख रहा होगा ये जो क्या है, अंडे। तो अंडे का जो सफ़ेद भाग होता है उसमें प्रोटीन होता है। और जो ये आपको यहाँ पर दिख रहा है चीज़, इसके अंदर भी क्या होता है, प्रोटीन होता है, ठीक है। अब नेक्स्ट क्या है बेटा, आइए नीचे यही बताया गया है कि आइए नीचे दिखाए गए चित्रों में प्रोटीन के स्रोतों की पहचान करने की कोशिश करें और जो खाद्य पदार्थ प्रोटीन के स्रोत हैं उन पर सही के टिक का निशान लगाएं। तो हमने वो देख लिया बेटा, तो आप अंडे पर और पनीर पर लगा दोगे, मतलब चीज़ पर लगा दोगे, ठीक है। अब नेक्स्ट क्या है बेटा, प्रोटीन के स्रोत क्या हैं, किससे हमें मिलता है। तो ये स्रोत क्या क्या है, दूध है, मांस है, मछली से मिलता है, सेम से मिलता है, पनीर से मिलता है और अंडे की सफ़ेदी, जो अंडे का सफ़ेद भाग होता है उससे मिलता है। ओके, अब बेटा हम यहाँ पर देखो आपको डायग्राम में भी दिखाया गया है, तो ये हमारा क्या दिखाया गया है, मांस दिखाया गया है, ठीक है, और ये हमारे अंडे के अंडे दिखाए गए हैं और ये दूध दिखाया गया है, तो इनमें प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। अब प्रोटीन के कार्य क्या है बेटा, तो प्रोटीन शरीर की वृद्धि एवं शरीर के टूट-फूट की मरम्मत के लिए आवश्यक होता है। जैसे बेटा कोई मशीन कार्य करती है तो उसमें क्या होता है, वो घिस जाती है तो उसको भी मरम्मत की आवश्यकता होती है, कई बार ख़राब हो जाती है। ऐसे ही हमारा शरीर भी अनेक प्रकार की क्रियाएं करता है, तो हमारे शरीर में भी जो टूट-फूट होती है उसकी मरम्मत के लिए प्रोटीन की आवश्यकता होती है, ठीक है। अब हम जानेंगे प्रोटीन का परीक्षण। तो प्रोटीन का परीक्षण कैसे करते हैं, तो परखनली में थोड़ी सी मात्रा में खाद्य पदार्थ लें जिसमें हमें परीक्षण करना है कि इसमें प्रोटीन है या नहीं, फिर उसमें पानी की कुछ बूंदें मिलाएं, तो हमने मिला ली, चलो। इसके बाद उस मिश्रण में कॉपर सल्फेट विलयन की दो बूंदें डालें। तो कॉपर सल्फेट विलयन होता है बेटा, इस कॉपर सल्फेट विलयन का मतलब क्या है, एक विलयन है, एक मतलब पानी लिया हमने कुछ, उसमें क्या किया, कॉपर सल्फेट डाला तो उससे कॉपर सल्फेट का विलयन तैयार हो गया। जैसे कि नमक को हम जल में घोल दें तो उससे क्या होता है, नमक का घोल तैयार हो जाता है, नमक का विलयन तैयार हो जाता है। इसी तरीके से कॉपर सल्फेट का विलयन तैयार हो जाता है। फिर उस विलयन में से कुछ दो बूंदे किस में डालेंगे, अपने उस फूड आइटम में डालेंगे जो हमने परख नली में तोड़कर और पाउडर बनाकर डाला था, ठीक है। फिर कास्टिक सोडा विलयन की दस बूंदें डालेंगे उसमें, ठीक है। ऐसे ही कास्टिक सोडा का विलयन तैयार होता है। फिर इसे अच्छे से हिलाकर कुछ मिनटों के लिए स्थिर छोड़ देंगे, तो कुछ समय के लिए इसको रख देंगे। यदि खाद्य पदार्थ का रंग बैंगनी हो जाता है तो यह प्रोटीन की उपस्थिति को इंगित करता है। अगर बेटा इसके अंदर ये कलर दिखाई देता है हमें कुछ समय बाद, तो इसका मतलब इस खाद्य पदार्थ के अंदर प्रोटीन विद्यमान है, ठीक है। इस तरीके से परीक्षण होता है और बेटा ये इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछे जाते हैं इस पर, ठीक है, तो आप याद कर लेना। अब बेटा क्वेश्चंस करते हैं, आइए इन प्रश्नों के उत्तर दें। प्रोटीन की अधिकता वाले दो भोज्य पदार्थों के नाम लिखो। तो बेटा क्या लिख सकते हो, मछली लिख मछली लिख सकते हो बेटा, ठीक है। और क्या लिख सकते हो, मछली, मांस और फिर अंडे की सफ़ेदी, ये क्या होते हैं, अधिकता में पाया जाता है इनके अंदर प्रोटीन। फिर बेटा बोला गया कि प्रोटीन के दो स्रोतों के नाम लिखो। तो बेटा स्रोत तो कई तरीके के हैं, जैसे कि दूध, मांस, मछली, सेम, पनीर, अंडे की सफ़ेदी, कोई भी दो लिख देना आप, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है बेटा, थर्ड, चलिए वो करते हैं। प्रोटीन की जांच के लिए आवश्यक रासायनिक पदार्थ क्या है। अब बेटा देखो आपका थर्ड क्वेश्चन क्या है, प्रोटीन की जांच के लिए आवश्यक रासायनिक पदार्थ क्या हैं। तो बेटा क्या है, हमने अभी ऊपर पढ़ा था कॉपर सल्फेट और कास्टिक सोडा विलयन। तो इन दोनों के विलयन की, कॉपर सल्फेट विलयन और कास्टिक सोडा विलयन की कुछ बूंदें हमें चाहिए होती हैं, ठीक है। फिर प्रोटीन का सेवन अनुचित मात्रा में करने पर हमारे शरीर व शारीरिक तंत्र पर, शारीरिक तंत्र में क्या होगा। तो बेटा क्या प्रभाव पड़ेगा अगर हम प्रोटीन उचित मात्रा में नहीं लेंगे तो प्रोटीन का सेवन अनुचित मात्रा में करने से हमारे शरीर का विकास सही ढंग से नहीं हो सकेगा और हम बीमारियों के शिकार भी हो सकते हैं, जैसे कि क्वाशियोरकर, मिराजमस, ठीक है, वह हड्डियों से संबंधित बीमारियां भी हो सकती हैं और साथ में जो हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता है वो भी कम हो जाएगी, ठीक है। अब बेटा हमारा फिफ्थ क्वेश्चन क्या है कि यदि आप प्रतिदिन अंडे की सफ़ेदी व मांस खाते हैं तो क्या आपको इन भोज्य पदार्थों से अन्य पोषक तत्व प्राप्त होंगे? तो ऐसा होगा बेटा, जैसा कि हम जानते हैं एक भोज्य पदार्थ में एक से अधिक पोषक तत्व उपस्थित होते हैं, परंतु एक तत्व उसमें प्रचुर मात्रा में होता है, इसलिए पोषक तत्व तो प्राप्त होंगे परंतु आवश्यकता के अनुसार नहीं, ठीक है। इसके लिए हमें सभी प्रकार के भोज्य पदार्थों का सेवन करना चाहिए। तो सभी प्रकार के पोषक तत्व लेने के लिए उचित मात्रा में हमें सभी प्रकार का भोजन करना चाहिए, ठीक है। मिलेंगे तो सही लेकिन उचित मात्रा में नहीं मिलेंगे, ठीक है। तो ये थी बेटा आपकी आज की वर्कशीट, इंटरेस्टिंग सी थी और आपको कुछ नॉलेज मिला अपनी डेली लाइफ के लिए भी, तो इसको ज़रूर अपनाना। इस वीडियो में इतना ही बेटा, नेक्स्ट टॉपिक हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए ऐसे हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.